क्वेश्चन क्या कहता है कि when 60 percent of a number is subtracted from seven upon eight of the number the result is three upon five of fifty five what is the number. देखिए 60 परसेंट ऑफ अ नंबर, किसी नंबर का 60 परसेंट घटाया जाता है उसी नंबर के सात बटा आठ से, तो जो रिजल्ट आता है वो आता है is three upon five of fifty five result आता है। तो हमें नंबर बताना है। देखिए बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, कोई नंबर है और उस नंबर को हम मान लेते हैं एक्स, यानी कि किसी नंबर का 60 परसेंट, पहले तो 60 परसेंट को हम रेशियो में चेंज कर सकते हैं, sixty upon hundred, zero cancel होगा, थ्री हो जाएगा और ये फाइव हो जाएगा, यानी कि थ्री अपॉन फाइव हम रेशियो में लिख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखेंगे seven upon eight of that number, मतलब उसी नंबर का सेवन अपॉन एट से घटाया जाता है। तो एक्स कोई नंबर है हमने मान लिया, तो एक्स कोई नंबर है यानी उसका सात बटा आठ में से उसका सिक्सटी परसेंट घटाया जाता है, यानी कि तीन बटे पाँच को घटा दिया जाता है। तो जो रिजल्ट आता है वो आता है तीन बटे पाँच ऑफ फिफ्टी फाइव, यानी तीन बटे पाँच ऑफ फिफ्टी फाइव को ऐसे लिख सकते हैं। ये कट जाएगा कितना बार में, ग्यारह बार में, और ग्यारह तिया तैंतीस हो जाएगा। यहाँ पर हम एलसीएम ले लेते हैं तो कितना आ जाएगा, आठ पाँच चालीस हो जाएगा, सात पाँच पैंतीस एक्स और आठ थ्री का चौबीस एक्स, ठीक है, और यहाँ पर हो जाएगा तैंतीस, ठीक है। अब यहाँ से पैंतीस एक्स में से चौबीस एक्स अगर घटा देते हैं तो ग्यारह एक्स बटे चालीस आ जाता है बराबर तैंतीस, ग्यारह से तीन बार में कैंसिल हो जाएगा और एक्स का मान कितना आ जाएगा, एक सौ बीस आ जाएगा। एक्स का मान कितना आ जाएगा, एक सौ बीस आ जाएगा। हमसे यही पूछ रहा था कि एक्स का मान क्या होगा, मतलब वह नंबर कौन सी होगी, तो 120 होगा। यहाँ पर कहीं 120 ऑप्शन में नहीं दिख रहा, ऑप्शन नंबर फोर सही होगा, यानी नन ऑफ दीज. ये क्वेश्चन बनाया जा सकता है, इस क्वेश्चन को सॉल्व किया जा सकता है, नन ऑफ दीज आंसर होगा, यही करेक्ट होगा। Thank you.